हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हरियाणा की ताज़ा खबरों में। तो बता दें कि अभी अभी जो बड़ी खबर आ रही है, यहाँ पर बैठक में लिया है बड़ा फैसला, तो जल्द हो सकता है यहाँ पर हरियाणा के यानी कि कांग्रेस के नए अध्यक्ष पद का ऐलान। तो इन नामों पर हो रही है चर्चा, हम इस वीडियो में बताएंगे क्या है पूरी बड़ी खबर, बैठक में क्या कुछ चला, हम इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो जैसा कि हरियाणा की ताज़ा खबरों के लिए भी आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। शुरू करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पर दिल्ली में हुआ है चिंतन मंथन, नए हरियाणा कांग्रेस अध्यक्ष का ऐलान जल्द, और इनका नाम सबसे आगे चल रहा है। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे हरियाणा प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष पद पर नई नियुक्ति को लेकर के यहाँ पर मंथन का दौर जारी है। और कांग्रेस हाईकमान पंजाब में बदलाव के बाद हरियाणा प्रदेश कांग्रेस में नई जान फूंकने और संगठन को मजबूत बनाने की कवायद सिरे चढ़ाने को लेकर के गंभीर नजर आ रही है। वहीं आज इसी क्रम में दिल्ली कांग्रेस वार रूम में अहम बैठक हुई है, लेकिन फिलहाल कोई फैसला नहीं आया है। इतना ज़रूर है कि हरियाणा को लेकर के दो सप्ताह के अंदर कोई ना कोई फाइनल फैसला ज़रूर होगा। सूत्रों का कहना है कि आज वहीं दिल्ली में आयोजित बैठक के दौरान नेता विपक्ष और पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा के अलावा ए के एंटनी, के सी वेणुगोपाल, अंबिका सोनी, अन्य कई नेता मौजूद रहे हैं। बताया गया है कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने इस बैठक के दौरान अपनी राय रखी और विधायकों से सलाह मशवरा करने के साथ साथ कई सुझाव भी दिए हैं। लेकिन इस बैठक के बाद नेता विपक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा बाहर निकले और बिना कोई बातचीत किए चले गए। पूर्व सीएम हुड्डा के इस बॉडी लैंग्वेज को नाराजगी के तौर पर देखा जा रहा है। हालांकि फिलहाल कोई फैसला नहीं हुआ है, लेकिन सूत्रों का कहना है कि दो सप्ताह के अंदर हाईकमान कोई ना कोई पीसीसी अध्यक्ष के नाम का ऐलान कर देगा। फिलहाल सूत्रों का कहना है कि कांग्रेस हाईकमान की ओर से वर्तमान पीसीसी अध्यक्ष और दिग्गज नेता पूर्व मंत्री कुमारी सैलजा की जिम्मेवारी बदली जाती है और तो उनके स्थान पर किसी दलित चेहरे को भी जिम्मेवारी सौंपी जा सकती है। अर्थात हाईकमान जातिगत समीकरण देखकर नई नियुक्ति होने की संभावना भी व्यक्त की गई है, जिसमें वर्तमान विधायक और पूर्व मंत्री गीता भुक्कल के साथ साथ पूर्व विधायक उदय भान, पूर्व स्पीकर कुलदीप शर्मा और नेता विपक्ष व पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा के पुत्र दीपेंद्र दीपेंद्र हुड्डा सांसद जैसे नामों पर विचार चल रहा है। तो यहाँ पर पूर्व विधायक उदय भान का भी नाम सामने आया है, तो ये बड़ी खबर निकल कर आ रही है। तो ये ऐसे नाम थे जो नए अध्यक्ष पद के रेस में चल रहे हैं। तो ये बड़ी खबर निकल कर आ रही है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। इस वीडियो में इतनी जानकारी, धन्यवाद।